दोस्तों, जैसा कि ctet result के बाद से आप सभी को सीटेट की ओरिजिनल मार्कशीट और सर्टिफिकेट का वेट था कि कब जो है डिजी लॉकर पर अपलोड कर दी जाएगी। तो दोस्तों, आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, यहाँ पे सीटेट की मार्कशीट और सर्टिफिकेट जो है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा डिजी लॉकर ऐप पर अपलोड कर दी गई है। वो किस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पे सब कुछ हम लोग डिटेल में जानेंगे। बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों, नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सीटेट से रिलेटेड या किसी भी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड और ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। दोस्तों, स्क्रीन पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये डिजी लॉकर ऐप का एक पेज है जहां पे आपकी जो मार्कशीट और सर्टिफिकेट है वो अपलोड की गई है। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये पिछला दिया हुआ है दिसंबर 2019 का है, 2021 जनवरी का है, 2021 दिसंबर का है, 2022 दिसंबर का है। आप इस तरह से देख सकते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे 2023 अगस्त का। तो आपका जो एग्जाम है आपने कब दिया है, अगस्त 2023 में दिया है ना, तो आपको इस पर क्लिक करना है और उसको ओके कर देना है। इसके बाद जब आप देखेंगे तो आपका जो सीटेट की सर्टिफिकेट है और मार्कशीट है वो दोनों एक साथ नहीं रहेगी, दो, दोनों दो जगह मतलब साथ में ही रहेगी। आप लोग जो है दोनों को आप जब download करेंगे तब देख पाएंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक जो है download करेंगे तो आपकी सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों उसी में रहेगी, दोनों अलग अलग रहेगी, सर्टिफिकेट अलग रहेगी, मार्कशीट अलग रहेगी। तो आप जो है उस तरह से download कर लेंगे। और किस तरह से आप करना है, क्योंकि एक वीडियो के माध्यम से जब आपका रिजल्ट आया था तभी मैंने आप सभी को बताया था कि दोस्तों इस तरह से आप जो है डिजी लॉकर ऐप पर, क्योंकि सीटेट जो है अपना जो सर्टिफिकेट है सीटेट का और मार्कशीट है, ये आप उनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यानी ctet dot N I C dot in पर ये वहाँ पे अपलोड नहीं करते हैं, डिजी लॉकर ऐप में आता है। तो आपको डिजी लॉकर ऐप में अपना अकाउंट बनाना होगा। इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया भी था। जो भी बच्चे बना चुके होंगे अच्छी बात है, आप लोग फटाफट जो है जाकर के बस आपको download करना रहेगा। जो लोग अभी तक नहीं बनाए हैं आप लोग बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा वो नहीं है। किस तरह से बनाना है अभी जो है मैं आपको सब कुछ बता दूंगी, पहले बता भी चुकी हूँ और अभी जो है बता दूंगी। आप जो जो भी अभ्यर्थी अभी तक नहीं बना आप लोग उस तरह से बनाकर download कर सकते हैं, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे जो भी अभ्यर्थी जिनको लग रहा था, जैसा कि जब आंसर की आई थी सीटेट की, आपने देखा था उसमें जो है नंबर माइनस प्लस दिखे थे। दूसरा जब आपका रिजल्ट आया तो कुछ बच्चों के एक दो नंबर प्लस दिखे, कुछ बच्चों के एक दो नंबर माइनस दिखे, कुछ बच्चों के इक्वल ही थे जो आंसर की में था। तो अब जो आपका सीटेट का मार्कशीट और सर्टिफिकेट आया है दोस्तों, आप लोग चेक करिएगा और चेक करने के बाद आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका नंबर जो आपका रिजल्ट आया हुआ था उस रिजल्ट में जितना था उतना ही है या कुछ एक दो नंबर प्लस हुआ है या माइनस हुआ है। प्लीज़ आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, क्योंकि इससे जो है पता चलेगा कि जो आपकी आंसर की आई थी, फिर रिजल्ट आया है, फिर जो मार्कशीट और सर्टिफिकेट आया है, तो इसमें क्या बदलाव किए गए हैं। तो जिसका नंबर प्लस माइनस हुआ है या फिर उतना ही है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे मैं आपको बता दे रही हूँ दोस्तों, डिजी लॉकर ऐप में आपको जो अपना आधार कार्ड नंबर है, आपका जो आपने रज, आप रोल सॉरी जो आपका मोबाइल नंबर आपने रजिस्टर किया था सीटेट का फॉर्म फिल करते टाइम, वही नंबर आपको यहाँ पे अपलोड करना। सारी जानकारी जो है आपको रियल देनी है, ओरिजिनल देनी है, कोई फेक नहीं चलेगा, इस तरह से वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो जो आपने फॉर्म फिल किया है, जो भी आपकी जानकारी ओरिजिनल है, जो डॉक्यूमेंट्स है, वही सब वहाँ पे अपलोड करना है। तो आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए, जो लो, जो लोग अभी भी अपना अकाउंट डिजी लॉकर पर नहीं बनाए हैं, आप लोग यहाँ पे जा कर के बना सकते हैं इस तरह से। दोस्तों जैसा कि आपके सीटेट का रिजल्ट आ चुका है, आप लोगों ने देख लिया। अब इसके बाद जो प्रोसेस है दोस्तों, आपका जो मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, वो किस तरह से आएगा, आपको जो है डिजी लॉकर ऐप जो है डाउनलोड करना होगा, उसमें आपको अपना अकाउंट बनाना होगा। उसके बाद जो है आप पूरा प्रोसेस कर लेंगे, तब जो है जब सीबीएसई बोर्ड द्वारा आ, जो आपकी सीटेट की मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, दोनों एक दोनों अलग होगी, मार्कशीट अलग होगी, सर्टिफिकेट अलग होगी, दोनों जो है आपके डिजी लॉकर ऐप में जो आपने अकाउंट क्रिएट किया है उसी में अपलोड कर दी जाएगी। तो इससे पहले जैसा कि अभी अपलोड होने से पहले दोस्तों आप लोग अपना अकाउंट जो है डिजी लॉकर में बना लीजिए। इस तरह से आप ये देख पा रहे होंगे, ये सर्टिफिकेट एक है अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसी तरह की आपको देखने को मिलेगी। मार्कशीट अलग रहेगी, सर्टिफिकेट अलग रहेगी, दोनों के बीच डिफरेंस भी मैं बता दूंगी। लेकिन यहाँ पे बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए हैं कि मैम किस तरह से जो है हम ऐप को डाउनलोड करें और किस तरह से अकाउंट को क्रिएट करें, आप जो है सब जो है स्टेप बाय स्टेप बता दीजिए। तो दोस्तों देखिए, इस वीडियो में आप लोग स्टार्टिंग से सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पर आप जाएंगे तो वहाँ से डिजी लॉकर ऐप है, वहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। अभी ये सारा प्रोसेस मैं खुद करके दिखा रही हूँ, आप लोग पूरी वीडियो देखिएगा। उसके बाद जो है आपको वहाँ से अगर आपने पहले से बना रखा है तो सिर्फ आपको लॉगिन करना होगा, और जो लोग नहीं बनाए हैं, जो न्यू आ, आ, जो अभ्यर्थी न्यू होंगे जिन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया है, तो उनको जो है क्रिएट न्यू क्रिएट अकाउंट करके नीचे दिया रहता है। अभी मैं सब स्क्रीन पर आपको शो करेगा, तो आप लोग उस तरह से करिएगा सारा प्रोसेस। दोस्तों जैसे मैं बता रही हूँ, आप लोग आज ही या एक दो दिन में कर लीजिएगा, क्योंकि आप पहले से किए रहेंगे तो डायरेक्ट जो है आपके डिजी लॉकर में मार्कशीट आ जाएगी, सर्टिफिकेट आ जाएगी, बस आपको वहाँ से डाउनलोड करना रहेगा। आप चाहें तो उसकी जो है प्रिंट करा के या सब कुछ वो हमेशा आपके पास रहेगा। बस ये है कि आप जो है उसका डिजी लॉकर ऐप का जो है पासवर्ड आप लोग याद रखिएगा। और है मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो आपने मोबाइल नंबर जो सीटेट का फॉर्म फिल करते टाइम जो मोबाइल नंबर उसमें रजिस्टर्ड किया था, वही जो मोबाइल नंबर है आप जो है यहाँ पे रजिस्टर्ड करिएगा, वरना वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। क्योंकि आपने जब अपना फॉर्म भरा है सीटेट का, तो जो भी आपने मोबाइल नंबर यूज़ किया है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे यूज़ करिएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरह ये सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप इस तरह से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। देखिए यहाँ पे तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाएंगे तो आपको डिजी लॉकर वहाँ पे सर्च करना है। डिजी लॉकर अगर आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं है तो वहाँ से आपको पहले इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अगर होगा तो कोई बात ही नहीं है, अगर नहीं है तो आपको वहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों आप इंस्टॉल करेंगे तो कुछ कुछ इस तरह से जो है आपका पेज ओपन होगा, आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे।
ये आपका पेज ओपन होगा इस तरह से और यहाँ पे आपको जो है गेट स्टार्टेड यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद से जो है आपका इस तरह से पेज ओपन होगा, साइन इन क्रिएट अकाउंट। तो दोस्तों देखिए, अगर आपने पहले से अपना जो है अकाउंट इस पर बना रखा है डिजी लॉकर पे, तो आपको बस साइन इन करना है। जिन लोगों ने अभी तक डिजी लॉकर पर अपना अकाउंट नहीं बनाया है उनको क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है, ठीक है। साइन इन का अभी हम आगे देख लेंगे प्रोसेस, बट अगर आपने बिल्कुल बनाया ही नहीं है तो हम लोग क्रिएट अकाउंट पर पहले जाएंगे, ठीक है। अब आगे जो है आपसे यहाँ पे इस तरह पेज ओपन होगा और आपको जो है आधार कार्ड पर जो आपका नेम है वो नेम आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। और दोस्तों आपका जो डेट ऑफ बर्थ उस पर दिया हुआ है आधार कार्ड पर, दोस्तों आपका कोई भी फेक अगर या फिर कोई फेक नेम या फिर आधार नंबर या मोबाइल नंबर कुछ ऐसा अगर आप डालते हैं तो शो नहीं करेगा। आपका जो ओरिजिनल सारी चीज़ें हैं वही आपको यहाँ पे सबमिट करना है। तो आपका जो आधार कार्ड पर नेम होगा वो करना है, डेट ऑफ बर्थ जो आपकी होगी वो करनी है, मेल फीमेल यहाँ पे आपको करना है। इसके बाद जो है आपका जो अपना मोबाइल नंबर है, जो आप फॉर्म फिल करते टाइम आपने सीटेट का जब फॉर्म फिल किया था तो उसमें जो आपने अपना मोबाइल नंबर सबमिट किया था वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे सबमिट करना है। और उसके बाद ये सिक्स डिजिट सिक्योरिटी पिन, ये क्या है दोस्तों, ये आपको खुद बनाना है सिक्स डिजिट का या फिर उससे ज़्यादा का बना सकते हैं, लेकिन उससे नीचे का अगर बनाएंगे तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। सिक्स डिजिट या फिर उससे ज़्यादा का आप बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसको याद रखिएगा क्योंकि आगे वही आपको फिर जो है डालकर वहाँ पर सबमिट करना होगा। यहाँ पे ईमेल आईडी आपकी अपनी जो है जो आपने उस टाइम डाली होगी फॉर्म में वो आपको ईमेल आईडी डालनी है। आधार नंबर जो आपका है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद से है दोस्तों यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। यहाँ जो है आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर है दोस्तों वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो जैसा कि मैंने बताया आपके पास हो, ओटीपी उस पर जाएगा और यहाँ पे आपको जो है ओटीपी डालकर यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ आपको ओटीपी डालनी है और ये आपको सबमिट कर देना है। फिर आगे से जो आपका ये पेज ओपन होगा और यहाँ पे दोस्तों सेट यूज़र नेम, आपका जो अपना नेम होगा यहाँ पे नेम सबमिट करना है। और कुछ इस तरह से मैं यहाँ पे दिखा दे रही हूँ, जैसे आपका जो नेम होगा वो नेम और इस तरह से at the rate one two three four या कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आपका नेम रहेगा, आगे ये चीज़ आपको लगानी होगी इस तरह से। उसके बाद आप सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करने के बाद दोस्तों अगर आपका जो है सारी चीज़ें करेक्ट होगी तो ये यहाँ पे ग्रीन ग्रीन कलर का शो करेगा और उस पर ओके कर देना। अगर इस तरह नहीं शो करेगा, इनकरेक्ट दिखाएगा, तो आप जो है यहाँ पे अपने नेम के आगे चेंज कर लीजिएगा जैसा कि मैंने बताया है। इस पर ओके करना है। ओके करने के बाद आगे जाएंगे तो ये आपका पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे गेट स्टार्ट पे फिर से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था, अगर आपने क्रिएट अकाउंट अपना पहले से बना रखा है तो बस आपको साइन करना है। जिन लोगों ने नहीं बनाया है तो उनको नया बनाना है। जैसा कि मैं नया के लिए बता दी हूँ क्या क्या प्रोसेस करना है। आप आपने तो अब बना लिया है तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ साइन कर देना है।
और अब जिन्होंने जिनका पहले से बना हुआ है वो लोग भी यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं, जिनका मैंने बताया है कि इस तरह से बनाना है वो लोग भी यहाँ से स्टार्टिंग कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद से इस तरह से पेज ओपन होगा और यहाँ पे जो है दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो कि आधार कार्ड से लिंक है, जैसा कि मैंने पिछला सारी चीज़ें बताई हैं। और जो आपने को अपना सिक्योरिटी पिन जो आपने बनाई थी 6 डिजिट का, वो यहाँ पे सबमिट करना है, फिर साइन इन कर देना है यहाँ पे, ठीक है। दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपना जो है सिक्योरिटी पिन भूल जाते हैं, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन दिया है फॉरगेट सिक्योरिटी पिन। यहाँ पे जो जा कर के आप नया अपना जो है पिन आ, बना सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है आप लोग साइन इन करेंगे। साइन इन करने के बाद जो है यहाँ पे ओ टी पी जाएगा, ओटीपी आपके मोबाइल पर जाएगा। फिर उसके बाद जो है आप यहाँ पे ओटीपी डाल करके यहाँ सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपका पेज ये ओपन हो जाएगा इस तरह से। यहाँ पे आपका नाम जो है शो करेगा स्क्रीन पर, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये नीचे दिया होगा इशू डॉक्यूमेंट, इस पर आपको जाना है। इशू डॉक्यूमेंट पर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको जाना है दोस्तों। उसके बाद से आप सर्च कर लेंगे इस तरह से सीटेट, आपके सामने फ्रंट पर ही आपको ये शो करेगा central board of secondary education. यहाँ पे आप चाहे तो सर्च करके सर्च जब करेंगे तो ये आपका फ्रंट पर आ जाएगा, नहीं तो नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो उस तरह भी शो करेगा, बट आप सर्च कर लेंगे तो ये स्क्रीन पर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका दे रहा होगा इस तरह का ये ऑप्शन देगा, पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड को लेकर के। तो आपने चाहे पेपर फर्स्ट दिया हो या फिर पेपर सेकंड दिया हो तो आप उस पर जाके दोनों दिया है तो दोनों पर करिएगा। अगर आपने पेपर फर्स्ट दिया है तो सिर्फ पेपर फर्स्ट देख सकते हैं, सेकंड दिया होगा तो सेकंड देख सकते हैं, ठीक है। इसमें से एक होगा मार्कशीट के लिए आपका, ठीक है, जिसमें मार्कशीट शो करेगी, एक होगा सर्टिफिकेट शो करेगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पे आपको देखना ज़रूरी है क्योंकि दोस्तों पता है जब आगे आप किसी फॉर्म के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने जब जो सीटेट का मार्च में जो रिज़ल्ट निकला है तो वो जब रिज़ल्ट आपका निकला है उस टाइम, तो दोस्तों जो रिज़ल्ट निकला था तो उसमें क्या है आपका जो सर्टिफिकेट नंबर है उसमें शो नहीं करता है। यहाँ से जब तक आप डाउनलोड नहीं करेंगे तो आपका सर्टिफिकेट नंबर जो है पता नहीं चलेगा। तो इसमें आपको एक मार्कशीट मिलेगी और आपका एक सर्टिफिकेट, ठीक है, सर्टिफिकेट पर ही आपका नंबर शो करेगा। तो यहाँ पे आप दोनों दोनों को डाउनलोड करिएगा, ठीक है, मार्कशीट भी और सर्टिफिकेट भी। अब आगे देखते हैं यहाँ पे जो है दोस्तों जब आप वहाँ पे ओपन करेंगे ना तो आपका जो है यहाँ पे नाम, आ, जो आधार कार्ड पर आपका नाम है वो यहाँ पे सबमिट करना होगा और आपका जो रोल नंबर है वो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपको यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे रोल नंबर और सिलेक्ट ईयर मंथ यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे ना तो आपका जो जो आपने एग्ज़ाम दिया है दिसंबर 2022 वहाँ पे शो करेगा। आ, जैसा कि आपका दिसंबर 2022 से स्टार्ट हुआ था और 7 फरवरी तक लास्ट 7 फरवरी 2023 तक चला एग्ज़ाम।
तो जो सबसे जो फ्रंट पे होगा, मतलब दिसंबर 2022 शो कर रहा होगा तो आपको उस पर क्लिक करना है, नहीं तो अगर 2023 शो कर रहा होगा तो आप उस पर भी चेक कर सकते हैं। वैसे दिसंबर 2022 ही करेगा तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो है गेट डॉक्यूमेंट पर जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है इस तरह से सारा जो है आपकी मार्कशीट सर्टिफिकेट अगर आपने download कर ली है तो आपका स्क्रीन पे जो है इस तरह से पूरा शो करेगा। तो यहाँ से आप जो है ये सारी चीज़ें इस तरह से देख सकते हैं, जैसा कि मेरे में शो करने लगता है तो आप लोग में भी इस तरह शो करेगा और आप लोग उसे देख सकते हैं। आपके मोबाइल में सेव रहेगा दोस्तों तो ये हमेशा रहेगा, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई दूसरा आपका देख सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो आधार नंबर है सारी चीज़ें आधार नंबर से लिंक है। ऐसा नहीं है कि आप अपने जो अकाउंट बनाए हैं उसमें किसी अदर की मार्कशीट भी देख सकते हैं या download कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ अपने जो आधार कार्ड से, अपने नाम से, अपने रोल नंबर से सिर्फ अपना ही कर सकते हैं, किसी और का नहीं कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं और जो है अब आप I hope कि ये सारी चीज़ें समझ चुके होंगे। बाकी आपके मन में अब जो भी डाउट होगा आप लोग कमेंट का बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर स्टूडेंट तक पहुंच सके और जो भी उनके मन में डाउट है, कन्फ्यूज़न है, वो दूर हो सके। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो बस इतना ही इस वीडियो में, मिलते हैं अब नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, थैंक यू।